कई बार आपने देखा होगा कि चिड़िया या कबूतर आपके घर की मुंडेर या अन्य किसी कोने में अपना रहने का ठिकाना बना लेते हैं। घर को गंदा करने के डर से हम अक्सर उनके घोंसलों को वहाँ से हटाकर वहाँ से भगा देते हैं। लेकिन आपको शायद पता नहीं होगा कि पक्षियों का घर में इस तरह से आना कई तरह के शुभ अशुभ प्रभाव लेकर आता है। आज हम आपको घर में कबूतर के आगमन के संकेत बताते हैं। मान्यताओं के मुताबिक घर में कबूतर का घोंसला बनाना अशुभ माना जाता है। इसकी वजह से परिवार की सुख शांति भंग होती है और घर में दरिद्रता प्रवेश कर जाती है। कबूतर के घोंसला बनाने की वजह से घर में अक्सर गंदगी पसरी रहती है और परिवार के लोगों को एक एक पैसे के लिए तरसना पड़ता है। धार्मिक विद्वानों के मुताबिक अगर कबूतर घोंसला बनाने की वजह कभी कभार घर की मुंडेर पर आकर गुटर गू करता है तो यह शुभ संकेत माना जाता है। कहते हैं कि इसके जरिए माँ लक्ष्मी घर में आगमन का संकेत भेजती है। सुबह सुबह कबूतर के घर पर आना धन लाभ की ओर इशारा होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर आप कबूतर को दाना खाते देखते हैं तो इसका मतलब होता है कि आपके घर में धन की वृद्धि होने वाली है। इससे परिवार के सदस्यों की तरक्की होती है और घर में सुख शांति आती है। हालाँकि इस बात का ध्यान रखें कि कबूतर को छत पर दाना डालने की बजाय बालकनी या आँगन में दाना पानी रखें। ऐसा करने से बुध ग्रह मजबूत होते हैं। Asal News bureau report.